हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल मल्टी के वेल्थ पर बहुत बहुत स्वागत है। आज का वीडियो आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग होगा क्योंकि हम जानेंगे अपने एक नए आईपीओ के बारे में जिसका नाम है Kaushalya Logistics IPO. तो ये आईपीओ आपको मालामाल बना देगा क्योंकि इसका है शानदार ग्रे मार्केट प्रीमियम और शानदार सब्सक्रिप्शन स्टेटस। और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेगुलर फाइनेंशियल अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने नियर एंड डियर वन से शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको रेगुलरली मिलती रहे। एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, ये वीडियो किसी भी तरह की बाय या सेल रिकमेंडेशन नहीं है। ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन पर्पज से वीडियो है ताकि आपको आपके पर्सनल फाइनेंसेस में हेल्प मिले। और अगर आप Stock Market में निवेश करना चाहते हैं तो आप अपने financial advisor को, किसी इंडस्ट्री एक्सपर्ट को ज़रूर कंसल्ट करें या फिर प्रॉपर रिसर्च कर कर ही Stock Market में निवेश करें, क्योंकि Stock Market highly risky consider की जाती है। तो आइए जानते हैं। तो ये आईपीओ फिक्स हुआ है 36.6 करोड़ रुपए का, जिसमें से 33.8 लाख शेयर्स फ्रेश इशू में हैं। इस आईपीओ की सब्सक्रिप्शन ओपन हो चुकी है दिसंबर 29 से और क्लोज हो जाएगी जनवरी 3 को। इस आईपीओ के लीड मैनेजर रहने वाले हैं खांडवाला सिक्योरिटीज लिमिटेड और स्काईलाइन फाइनेंशियल सर्विसेज इसके रजिस्ट्रार रहेंगे। इस आईपीओ की face value ten rupee per equity share रहेगी। प्राइस बैंड फिक्स हुआ है between 71 to 75 rupee per equity share. Lot size रहेगा, एक लॉट रहेगा 1600 शेयर्स का, तो मिनिमम आप वन लॉट यानी कि 1600 शेयर्स के लिए ही अप्लाई कर पाएंगे। टोटल इशू साइज है 48,80,000 शेयर्स का, जिसमें से फ्रेश इशू है 33,80,000 शेयर का। लिस्टिंग होगी एनएसई एसएमई पर। बेसिक अलॉटमेंट डेट है जनवरी 4 थर्सडे। रिफंड्स इनिशिएट हो जाएंगे जनवरी 5 बाय फ्राइडे। अगर आपको ये आईपीओ अलॉट नहीं होता है और आपके डीमैट में भी क्रेडिट हो जाएंगे on the same date. Listing date fix हुई है Monday January 8। UPI mandate accept करने की टाइमिंग्स हैं 5 PM on January 3। Promoters की होल्डिंग प्री इशू है 99.99%, जो कि पोस्ट इशू रह जाएगी 72.98%। This is a plus point. After the IPO promoters के पास काफ़ी बड़ी होल्डिंग रहेगी। तो ये कंपनी फाउंड हुई थी अगस्त 2007 में। तो basically Kaushalya logistic clearing and forwarding services में है। ये सर्विस वो प्रोवाइड करते हैं लीडिंग सीमेंट कंपनीज को। तो लीडिंग सीमेंट कंपनीज उनके प्लेयर्स इनके क्लाइंट हैं। इनका एक ऑनलाइन ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म भी है जिसके थ्रू ये डिस्ट्रीब्यूट करते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स एंड होम अप्लायंसेस। साथ ही ये commercial real estate leasing business में भी हैं। तो बेसिकली अगर ब्रॉडर वे में बात की जाए तो company logistic and transportation service में है, जो कि ये प्रोवाइड करती है सीमेंट कंपनी को। ट्रांसपोर्टेशन में है और वेयर हाउसिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में भी है। तो ये एक वास्ट बिजनेस लाइन है इस कंपनी की और इन्होंने अपने आप को थोड़ा एक्सपेंड भी किया है through the e commerce online portal and real estate leasing business. काफ़ी अच्छा इनका ब्रॉडर बिजनेस है, डाइवर्सिफाइड है। अगर की फाइनेंशियल्स की बात करें तो रेवेन्यूज इंक्रीज्ड हैं 894.14%, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स इंक्रीज है 43%। जैसे कि एसेट्स की बात की जाए तो काफ़ी अच्छा नंबर है एसेट्स का और कॉन्टिन्यूसली इंक्रीजिंग एसेट्स हैं, तो ये प्लस पॉइंट है। रेवेन्यू मेकिंग फर्म है। 2022 के मुकाबले अगर 2023 की बात करें तो कंपनी ने काफ़ी अच्छे प्रॉफिट्स और काफ़ी अच्छे रेवेन्यूज जनरेट किए हैं। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी काफ़ी अच्छे हैं। नेटवर्थ काफ़ी अच्छा है, कॉन्टिन्यूसली इंक्रीजिंग नेटवर्थ है। रिजर्व्स एंड सरप्लस भी अवेलेबल हैं और कंपनी पर कुछ बोरोइंग्स भी हैं। मार्केट कैपिटलाइजेशन है 138.98 करोड़ रुपी। पी है 16.2 का। रिटर्न ऑन इक्विटी है 4713.49। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है 70.48%। अर्निंग पर शेयर है 470.58। रिटर्न ऑन नेटवर्थ है 36.50। तो ये था एक brief about the company and the IPO details. अगर इस पर्टिकुलर आईपीओ के सब्सक्रिप्शन स्टेटस की बात की जाए तो अब तक ये आईपीओ 43.93 टाइम्स सब्सक्राइब हो चुका है, जिसमें से 68.97 टाइम्स रिटेल कैटेगरी में, 2.74 टाइम्स क्यूआईबी कैटेगरी में, 43.64 टाइम्स एनएनआई कैटेगरी में ये सब्सक्राइब हुआ है। तो काफ़ी अच्छा इसका सब्सक्रिप्शन स्टेटस है, लगातार सब्सक्रिप्शन बढ़ता जा रहा है। और अगर ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो मार्केट में इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम 55 रुपये के आसपास चल रहा है। तो इसका एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस होगा 130 के आसपास। तो 73.33% आप इससे लिस्टिंग गेन बना सकते हैं। कंपनी का प्रोफाइल काफ़ी अच्छा है, तो आप लॉन्ग टर्म के लिए भी इसमें इन्वेस्टेड रह सकते हैं। ये देखिए काफ़ी शानदार इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम मार्केट में चल रहा है। इवन इसके इसका आईपीओ के डेट्स ओपन होने से पहले ही काफ़ी अच्छा ग्रे मार्केट प्रीमियम मार्केट में चल रहा है। तो मैं इस आईपीओ के लिए पॉजिटिव हूँ। आपकी राय इस आईपीओ के बारे में क्या है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर।
तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। For more updates please press the bell icon. So let's get started with Multicap Wealth.